हेलो फ्रेंड्स, अभी हम लोग जो लेखपाल का एग्जाम होने वाला है यूपी ट्रिपल एस के द्वारा, उसके लिए जो घटना चक्र की बुक आई हुई है लेखपाल परीक्षा मार्गदर्शिका सामान्य ज्ञान, इस बुक को पूरा अपलोड करेंगे और उस बुक के पूरे मैटर्स को देखेंगे। तो आइए आज हम लोग इसमें ये देखते हैं कि मुगल साम्राज्य के बारे में इसमें क्या दिया हुआ है। ठीक है, तो सबसे पहले आज हम लोग क्या शुरू करेंगे, मुगल साम्राज्य। हिस्ट्री का पोर्शन कवर करेंगे, साइंस करेंगे, सब कुछ करेंगे। ठीक है, तो मुगल साम्राज्य में जो इम्पोर्टेंट तथ्य हैं वो क्या क्या है। पहला, बाबर का पूरा नाम जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। अगर आपसे पूछा जाता है कि बाबर का पूरा नाम क्या था, तो बाबर का पूरा नाम क्या था, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1526 को बाबर तथा इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। देखिए 1526 तो सबको पता है, लेकिन ये कब हुआ था, 21 अप्रैल को हुआ था, यह बात इस बुक में मिल जाएगी। अगला पॉइंट, 27 अप्रैल 1526 को बाबर ने अपने आप को बादशाह घोषित कर दिया और भारत में मुगल साम्राज्य की नींव रखी। यानी 21 को युद्ध शुरू होता है और 26 तारीख को खत्म, और 27 को अपने आप को बादशाह घोषित कर देता है। भारत में सर्वप्रथम पानीपत की पहली लड़ाई में ही तोपों का प्रयोग हुआ था। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया कि सबसे पहले तोप का प्रयोग भारत में कहाँ हुआ, तो पानीपत के पहले युद्ध में हुआ। किसने किया था, बाबर ने किया था, और यही इसके जीतने का रीजन भी रहा। अगला पॉइंट, खानवा का युद्ध 17 मार्च 1527 को बाबर और राणा सांगा के मध्य हुआ था। 17 मार्च 1527 को दूसरा युद्ध होता है। अगला पॉइंट, खानवा के युद्ध में बाबर द्वारा जिहाद का नारा दिया गया था। जिहाद का नारा दिया गया यानी मतलब है कि ये राणा सांगा से हारने के कगार पे रहा होगा। नेक्स्ट पॉइंट, इस युद्ध में राणा सांगा पराजित हुआ, क्योंकि जब जिहाद का नारा दिया तो एक अलग रूप में चला गया होगा युद्ध, जिसके कारण राणा सांगा पराजित हो गया। अगला पॉइंट, इसी युद्ध में विजयश्री मिलने के उपरांत बाबर ने गाजी या काफिरों को मारने वाला की उपाधि धारण की। अगर पूछा जाता है गाजी की उपाधि कब धारण की, तो राणा सांगा को पराजित करने के बाद या खानवा युद्ध के बाद। अगला पॉइंट, घाघरा का युद्ध मई पंद्रह में बाबर और महमूद लोदी के मध्य हुआ। इस युद्ध में बाबर विजयी हुआ और बाबर द्वारा यह आखिरी युद्ध था। बाबर के द्वारा जो आखिरी युद्ध था वो कौन था, घाघरा का युद्ध। बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी या बाबरनामा में जिन दो हिंदू राजाओं राज्यों का उल्लेख किया है उनमें से एक है विजयनगर और दूसरा है मेवाड़। ठीक है ना, तुजुक ए बाबरी जो है किसके द्वारा लिखी गई है, यह बाबर के द्वारा खुद लिखी गई है।
फिर देखते हैं हम लोग, अकबर ने अब्दुल रहीम खान खाना द्वारा बाबरनामा का फारसी भाषा में रूपांतरण करवाया। अकबर ने इसको ट्रांसलेट करवाया। ठीक, अगला पॉइंट, 26 जून पंद्रह को चौसा के युद्ध में हुमायूं को शेरशाह से पराजित होना पड़ा। इसी युद्ध में निजाम नामक भिश्ती ने हुमायूं की जान बचाई। तो हुमायूं की जान किसने बचाई थी? तो ये था एक भिश्ती था जिसका नाम था क्या? निजाम। और वह युद्ध कौन सा था? चौसा का युद्ध था। किसके खिलाफ था? शेरशाह सूरी से। 17 मई 1540 को कन्नौज या बिलग्राम के युद्ध में हुमायूं को शेरशाह से पराजित होना पड़ा और विवश होकर एक निर्वासित की भांति इधर-उधर भटकना पड़ा। अगला पॉइंट, 22 जून 1555 को सरहिंद युद्ध की विजय ने हुमायूं को एक बार पुनः उसका खोया राज्य वापस दिला दिया। शेरशाह ने अपने पुराने घिसे पिटे सिक्कों के स्थान पर सोने, चांदी एवं तांबे के सिक्कों का प्रचलन किया। ठीक है, सोने, चांदी एवं तांबे के सिक्कों का प्रचलन कौन शुरू कर रहा है? शेरशाह। शेरशाह ने शुद्ध चांदी का रुपया 178 ग्रेन तथा तांबे का दाम 380 ग्रेन चलाया। तो यानी अगर आपसे कभी पूछा जाता है कि चांदी का, शुद्ध चांदी का रुपया किसने चलाया था, तो शेरशाह सूरी ने। रुपया और दाम की विनिमय दर वन is to sixty four थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट। रुपया और दाम, एक रुपया जो है वह चौंसठ दाम के बराबर होता था। अगला पॉइंट, हाजी बेगम, हाजी बेगम ने अपने पति हुमायूं के मकबरे का निर्माण दीन पनाह में पंद्रह सौ उनहत्तर से 70 के बीच में करवाया था। यानी हाजी बेगम कौन थी? हुमायूं की वाइफ थी। फिर देखते हैं हम लोग, शेरशाह सूरी ने मारवाड़ के युद्ध में राजपूतों के शौर्य पराक्रम से प्रभावित होकर कहा कि मात्र एक मुट्ठी बाजरे के चक्कर में मैंने अपना साम्राज्य खो दिया होता। यह इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है कि किसने ये कहा था कि मात्र एक मुट्ठी बाजरे के चक्कर में मैंने अपना साम्राज्य खो दिया होता। तो ये कहा था किसने? शेरशाह सूरी ने। शेरशाह का मकबरा बिहार के शाहाबाद में सासाराम नामक स्थान पर एक तालाब के बीच ऊंचे चबूतरे पे बना है। कहीं-कहीं तालाब मिलता है और कहीं-कहीं ये झील मिलता है। ठीक है, तो झील हो या तालाब हो दोनों सही है। दिल्ली स्थित पुराना किला के भवनों का निर्माण, दिल्ली स्थित पुराना किला के भवनों का निर्माण शेरशाह सूरी ने करवाया था। यहाँ किला एक कुहना मस्जिद, शेर मंडल आदि भवन शेरशाह द्वारा बनवाए गए थे। फिर हम लोग देखते हैं कृषकों की मदद के लिए, कृषकों की मदद के लिए शेरशाह ने पट्टा एवं कबूलियत की व्यवस्था की। यानी पट्टा एवं कबूलियत की व्यवस्था कौन किया है? तो यह किया है शेरशाह सूरी ने। फिर देखिए, अकबर ने सर्वप्रथम कछवाहा राजपूतों से वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। यह भी पूछा जाने वाला क्वेश्चन कि क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि अकबर ने किन हिंदुओं के साथ सबसे पहले वैवाहिक संबंध स्थापित किए, तो कछवाहा राजपूत थे ये।
फिर देखिए, बिहारीमल या भारमल, ये दोनों नाम एक ही हैं। पहला राजपूत राजा था जिसने स्वेच्छा से अकबर की अधीनता स्वीकार की। अगला पॉइंट, अकबर ने सूफी मत में अपनी आस्था जताते हुए चिश्तिया संप्रदाय को समर्थन दिया था। फिर देखते हैं हम लोग, माहम अनगा के पुत्र अधम खां को पंद्रह में अकबर ने स्वयं मारा था, क्योंकि उसने अकबर के प्रधानमंत्री अतगा खां की हत्या कर दी थी। तो अगर कभी पूछा जाए अकबर ने किसकी हत्या की थी, तो अधम खां की। फिर देखिए, दुर्गावती गोंडवाना के हिंदू राज्य की योग्य शासिका थी। अकबर के आक्रमण पंद्रह के फलस्वरूप शत्रु से घिर जाने पर इस वीर रानी ने आत्महत्या कर ली थी। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट अगला, हल्दी घाटी युद्ध के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य राणा प्रताप को अपने अधीन लाना था। ठीक है, अगला पॉइंट, अकबर ने अप्रैल 1576 में मानसिंह के नेतृत्व में 5000 सैनिकों को राणा प्रताप के विरुद्ध भेजा था। नेक्स्ट पॉइंट, राणा प्रताप की मृत्यु के बाद उसके पुत्र राणा अमर सिंह ने पंद्रह सोलह सौ पंद्रह में जहीर जहांगीर से संधि कर ली थी। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है कि राणा प्रताप की मृत्यु के बाद इनके जो पुत्र थे राणा अमर सिंह, इन्होंने 1615 में जहांगीर से संधि कर ली थी। नेक्स्ट पॉइंट, मुगल शासन व्यवस्था को स्थापित करने का श्रेय अकबर को है। ठीक है ना। फिर देखिए, अपनी उदार धार्मिक नीति के अंतर्गत अकबर ने पंद्रह ईस्वी में दास प्रथा, पंद्रह ईस्वी में तीर्थ यात्रा कर तथा पंद्रह ईस्वी में जजिया कर को समाप्त कर दिया था। यानी इसने सीधे सीधे पंद्रह सौ बासठ, तिरसठ और चौंसठ में इसने तीन काम किए। बासठ में इसने क्या किया, दास प्रथा को खत्म किया, फिर तीर्थ कर को खत्म किया और फिर जजिया को। अकबर ने 1573 ईस्वी में घोड़ों को दागने की प्रथा का पुनः प्रचलन किया, जिससे सेनापति अपने घोड़े न बदल सके। और ये प्रथा की शुरुआत अगर पूछे किसने किया था, तो अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। नेक्स्ट पॉइंट, पंद्रह सौ चौहत्तर पचहत्तर में अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था के आधार पर सैनिक संगठित किए। अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था दशमलव प्रणाली पर आधारित थी। ठीक है ना, किस पर आधारित थी अगर पूछे तो दशमलव प्रणाली पर। मुगल मनसबदारी प्रथा जो है मध्य एशिया से ली गई थी। यह कहाँ का कॉन्सेप्ट था? मध्य एशिया का। मुगल बादशाह अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था अपने शासनकाल के ग्यारहवें वर्ष में शुरू की थी। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट, अकबर ने शासनकाल में भू राजस्व वसूली के लिए जब्ती प्रणाली का प्रचलन किया। ये लिया कहाँ से था? मध्य एशिया से। और इसका नाम क्या उसने रखा? जब्ती प्रणाली। एक तरीका हुआ करता था जब्त करने का।
ठीक है ना। फिर देखते हैं हम लोग कुछ कि मुगल बादशाह जिन्होंने कुछ उपलब्धियां हासिल की या उपलब्धियां अपने नाम रखी हुई थी, जैसे शासक बाबर। बाबर की जो उपाधियां थी वह पादशाह, मिर्जा या गाजी, यानी बाबर ने तीन उपाधियां ली हुई थी, गाजी का, मिर्जा का और पादशाह का। हुमायूं, हुमायूं ने नसीरुद्दीन मोहम्मद। अकबर, इसी को जलाल भी कहते हैं, ठीक है ना, इसने जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर बादशाह गाजी की उपाधि धारण की थी। जहांगीर, इसी का नाम था सलीम, यानी सलीम और जहांगीर दोनों एक ही हैं। इसने जो उपाधि ली थी वह था नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर बादशाह गाजी। शाहजहां खुर्रम, तो शाहजहां खुर्रम ने जो लिया था वह था अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मुहम्मद साहिब किरण ए सानी। फिर देखते हैं हम लोग औरंगजेब। औरंगजेब ने जो लिया था वह अबुल मुजफ्फर मुहिद्दीन मुहम्मद औरंगजेब बहादुर आलमगीर बादशाह गाजी, ठीक है। फिर हम लोग देखते हैं मुहम्मद मुअज्जम। मुहम्मद मुअज्जम जो था ये बहादुर शाह की उपाधि धारण करता है। मुइजुद्दीन ये जहां जहांदार शाह की उपाधि से अपने आप को धारण करता है। और अजीजुद्दीन जो है यह आलमगीर सेकंड के। अली गौहर ये आलम शाह सेकंड, रफ़ी उद्दौला शाहजहां सेकंड और रोशन अख्तर मोहम्मद शाह, ठीक है। फिर हम लोग देखेंगे अकबर ने अपने शासन काल के चौबीसवें वर्ष यानी 1580 ईस्वी में आईने दहसाला टोडरमल बंदोबस्त नामक नई कर प्रणाली को शुरू करके मुगलकालीन व्यवस्था को स्थायी स्वरूप प्रदान किया। नेक्स्ट पॉइंट, इस प्रणाली का वास्तविक प्रणेता टोडरमल था, इसी कारण इसे टोडरमल बंदोबस्त भी कहते हैं। आगे देखेंगे अकबरकालीन भू राजस्व व्यवस्था की दहसाला पद्धति को बंदोबस्त व्यवस्था के नाम से भी जाना जाता है, ठीक। फिर देखिए जहांगीर के समकालीन जहांगीर के समकालीन मोहसिन फानी ने अपनी रचना दबिस्तान ए मजाहिब में पहली बार दीन इलाही का एक स्वतंत्र धर्म के रूप में उल्लेख किया था। तुर्की सुल्ताना का महल इतना सुंदर है कि पर्सी ब्राउन ने उसे स्थापत्य कला का मोती कहा, यानी स्थापत्य कला का मोती किसे कहा जाता है? तुर्की सुल्ताना के महल को। अकबर ने पंद्रह में तौहीद इलाही या दीन इलाही की स्थापना की। पंद्रह में दीन इलाही धर्म की स्थापना करता है। फिर देखिए इस नवीन संप्रदाय का प्रधान पुरोहित अबुल फजल था। प्रधान पुरोहित अबुल फजल था। हिंदुओं ने के, में केवल बीरबल ने ही इसे स्वीकार किया था। अक्सर पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि दीन इलाही धर्म को किस हिंदू शासक ने स्वीकार किया था, तो आपका आंसर क्या होगा? बीरबल, ठीक है ना।
कुछ मुगलकालीन साहित्य हैं और उनके लेखक। बाबरनामा बाबर के द्वारा लिखा गया है, हुमायूं नामा गुलबदन बेगम जो कि हुमायूं की बहन थी, अकबरनामा अबुल फजल के द्वारा, तुजुक ए जहांगीरी जहांगीर के द्वारा, बादशाहनामा अब्दुल हमीद लाहौरी के द्वारा और खुलासत उत तवारीख सुजान राय के द्वारा, फुतुहाते आलमगिरी ईश्वरदास नागर के द्वारा, नुस्खाए दिलकुशा भीमसेन बुरहानीपुरी के द्वारा और तबकाते अकबरी निजामुद्दीन अहमद के द्वारा लिखा गया है। आइए फिर देखते हैं। अकबर ने अपने राजकवि फैजी की अध्यक्षता में एक अनुवाद विभाग की स्थापना की थी। तो अकबर का राजकवि अगर पूछा जाए तो कौन था? फैजी। अकबर के आदेश से महाभारत के विभिन्न भागों का रजमनामा नाम से फारसी में अनुवाद नकीब खां, बदायूनी तथा फैजी आदि विभिन्न विद्वानों ने सम्मिलित प्रयत्नों से किया था। यानी पूछा जाए कि रजमनामा किसका ट्रांसलेट किया गया था, तो रजमनामा में महाभारत को किया गया। फिर देखिए, बदायूनी ने रामायण का, फैजी ने लीलावती का तथा अबुल फजल ने कालिया दमन का फारसी में अनुवाद किया। अकबर के दरबार के प्रसिद्ध ग्रंथकर्ताओं में सबसे प्रमुख कश्मीर का मोहम्मद हुसैन था, जिसे अकबर ने जरी कलम की उपाधि दी थी। यानी अकबर ने जरी कलम की उपाधि किसे दी थी, तो ये कौन था? मोहम्मद हुसैन। आइए, हरिविजय सूरी वह जैन साधु था जो अकबर के दरबार में कुछ वर्ष तक रहा एवं जिसे जगत गुरु की उपाधि से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट पॉइंट, मुगल बादशाह में एक अन्य विद्वान जिन चंद्र सूरी भी रहते थे, जिन्हें युग प्रधान भी कहा गया। ठीक है ना, यानी युग प्रधान किसकी उपाधि थी, तो ये थी जिन चंद्र सूरी की उपाधि थी। युग प्रधान जो है जिन चंद्र सूरी की उपाधि थी। मुगल कालीन विद्वान अबुल फजल ने अमेरिका की खोज का उल्लेख किया है। ठीक है, फिर देखते हैं हम लोग अकबर द्वारा किए गए कुछ सुधार हैं। दास प्रथा का अंत पंद्रह में किया, तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति पंद्रह में किया, जजिया कर की समाप्ति पंद्रह में किया, इबादत खाना की स्थापना इसने 1575 में किया था और मजहर की घोषणा की थी पंद्रह में और दीन इलाही की घोषणा उसने की थी पंद्रह ईस्वी में। आइए फिर देखते हैं हम लोग। राल्फ फिंच ये जो है पंद्रह से छियासी ईस्वी तक फतेहपुर सिकरी और आगरा पहुंचने वाला पहला अंग्रेज व्यापारी था। अगर पूछा जाए पहला अंग्रेज व्यापारी कौन था, तो ये राल्फ फिंच था। और कहाँ पहुंचा था? फतेहपुर सिकरी और आगरा। अकबर ने फतेहपुर सिकरी में 1575 में इबादत खाने की स्थापना की, जिसका उद्देश्य दार्शनिक एवं धार्मिक विषयों पर वाद विवाद करना था। नेक्स्ट पॉइंट, 1578 ईस्वी में इसने सभी धर्मावलंबियों के लिए इबादत खाना का द्वार खोल दिया था। 1578 में सभी लोगों के लिए ओपन कर दिया गया। ठीक है, फिर हम लोग देख लेते हैं एक छोटी सी लिस्ट है जिसमें मुगल बादशाह के मकबरे और उनकी स्थिति है। तो बाबर, बाबर का जो मकबरा है वह है काबुल में, हुमायूं का मकबरा दिल्ली में है, अकबर का मकबरा आगरा या सिकंदरा में है, जहांगीर का लाहौर या शाहदरा में है, शाहजहां का जो है यह आगरा में है और औरंगजेब का औरंगाबाद या इसी का दूसरा नाम दौलताबाद है। अकबर के समस्त धार्मिक मामलों को अपने हाथों में लेने के लिए पंद्रह में मजहरनामा की घोषणा की। इस प्रकार से हम लोगों ने जो घटना चक्र की लेखपाल मार्गदर्शिका सामान्य ज्ञान की जो बुक है उसके मुगल शासनकाल से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसमें से हाफ पार्ट कर लिया है और आधा मैं अगली वीडियो में दूंगा। तब तक के लिए thank you और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।